नमस्कार, नक्षत्र दुनिया चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे अष्टम भाव में पड़े ग्रहों की शक्तियों के विषय में। आज के वीडियो में आप प्रमुख रूप से अष्टम भाव में यदि आपकी कुंडली में कोई ग्रह है तो वह किस प्रकार का शुभ फल आपको देगा, इसके विषय में हम बात करेंगे। हालांकि अष्टम भाव एक रहस्य वाला भाव है, यहाँ से कई प्रकार की बातों का विचार होता है। हमारे मन में शंका रहती है कि कोई ग्रह यदि आठवें घर में बैठा हुआ है तो क्या वह नकारात्मक फल ही देगा। मित्रों, ध्यान रखें कि अष्टम भाव में बैठा हुआ ग्रह शुभ फल भी प्रदान करता है और अशुभ फल भी प्रदान करता है। परंतु आज के इस वीडियो में हम अष्टम भाव में समस्त ग्रह किस प्रकार के शुभ फल प्रदान करते हैं उसके विषय में चर्चा करेंगे, ताकि आपके मन से अष्टम भाव में पड़े हुए ग्रहों के विषय में नकारात्मकता समाप्त हो। इस विषय में आज का वीडियो एक मील का पत्थर साबित होगा। यानी अष्टम भाव में यदि कोई ग्रह पड़ा हुआ है तो आप उसकी शक्तियों का इस्तेमाल अपने जीवन को आसान बनाने के लिए, जीवन में विकास करने के लिए किस प्रकार से कर सकते हैं, उसको समझने में यह वीडियो आपके लिए अवश्य ही मददगार सिद्ध होगा। तो आइए शुरू करते हैं। मित्रों, कुंडली के अष्टम भाव में बैठे हुए ग्रह किस प्रकार का फल प्रदान करते हैं, विशेष रूप से आज हम शुभ फलों की चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम संक्षिप्त में अष्टम भाव को समझते हैं, ताकि जब हम अष्टम भाव में बैठे हुए ग्रहों के शुभ फलों के विषय में चर्चा करें तो आसानी हो। देखिए, कुंडली का अष्टम भाव, यहाँ से किसी भी प्रकार के रहस्यों का विचार होता है। रहस्यों का तात्पर्य यह है कि जीवन में घटने वाली अज्ञात घटनाओं का विचार जब कभी भी करना हो, अष्टम भाव देखा जाना चाहिए। अष्टम भाव से हम आयु का विचार भी करते हैं। अष्टम भाव में जो राशि लिखी है उसका स्वामी ग्रह यदि मजबूत हो, इसके अलावा शनि ग्रह की स्थिति कुंडली के अंदर शुभ हो, अष्टम भाव पर शुभ ग्रहों का प्रभाव हो, तो निश्चित रूप से जातक लंबी आयु को भोगता है। हालांकि इसके लिए आपको लग्न और लग्नेश की स्थिति पर जरूर विचार करना है। अष्टम भाव से हम विदेश यात्रा का विचार भी करते हैं। हालांकि विदेश यात्रा कुंडली के बारहवें भाव से भी देखी जाती है, लेकिन जब कभी विदेश में बसने का विचार चल रहा हो तो अष्टम भाव देखा जाना चाहिए। किसी भी प्रकार के रिसर्च करना हो, समाज में और से प्राप्त होने वाले मान सम्मान का विचार करना हो, दुख सुख और दुख का विचार करना हो, तो कुंडली का अष्टम भाव इसके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। किसी भी प्रकार के आरोप हो, जय पराजय हो, किसी भी प्रकार की मंत्र सिद्धियां करनी हो, ससुराल पक्ष की संपत्ति का विचार करना हो, शत्रु का आपको भय हो या मानसिक कष्ट हो, उनका विचार करना हो, तो कुंडली का अष्टम भाव इसके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। किसी भी प्रकार की अलौकिक शक्तियों का विकास करना हो आपको, तो अष्टम भाव मजबूत होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा अष्टम भाव से पूर्व जन्म का विचार भी करते हैं। इसके अलावा चतुर्थ से, क्योंकि हम सुख का विचार करते हैं, चतुर्थ के सुख का भोग कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, इसके लिए कुंडली का अष्टम भाव देखा जाना चाहिए। आकस्मिक घटनाओं का कारणों को विचार, कारणों पर विचार करना हो, मृत्यु के कारणों का विचार करना हो, ठीक है, तो इसके लिए आपको अष्टम भाव देखना होगा। ये किसी भी प्रकार का षड्यंत्र आपके खिलाफ हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, गुप्त लाभ हो या सार्वजनिक रूप से निंदा का विचार करना हो तो कुंडली का अष्टम भाव इसके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। किसी भी प्रकार की लंबी बीमारियों का विचार करना हो तो अष्टम भाव इसके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। यानी अष्टम भाव अपने आप में बहुत सारी शक्तियों को समेटे हुए। किसी दिन विस्तार से हम अष्टम भाव से विचारने वाली बातों पर विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन आज के वीडियो का हमारा मूल मकसद था कुंडली के अष्टम भाव में ग्रहों के शुभ फल के विषय में। तो आइए चर्चा करते हैं। मित्रों, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि अष्टम भाव में यदि बुध ग्रह बैठे हुए हों तो किस प्रकार के शुभ फल प्रदान करते हैं। ध्यान रखिएगा कि बुध ग्रह यदि अष्टम भाव में शुभ होकर बैठे हुए हों, यानी स्वयं की राशि, मित्र राशि या उच्च राशि में बैठे हों, शुभ ग्रहों के प्रभाव में आ जाएं तो बुध ग्रह की दशा अंतर्दशा के दौरान कुछ अच्छे फल भी प्राप्त होते हैं। हालांकि हम इस बात से इनकार नहीं कर रहे हैं कि कुछ नकारात्मक फल नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये निर्भर करेगा कि आपको देखना होगा कि कुंडली में बुध ग्रह कारक है या नहीं। यदि बुध ग्रह कारक होकर बैठे हुए हैं, स्वक्षेत्री, मित्र क्षेत्र, उच्च राशि के होकर बैठे हुए हैं, तब इनके कुछ अच्छे फल देखने को आपको निश्चित रूप से मिलेंगे। केवल आपको ये समझना है ताकि आप ये समझ पाएँ कि आपकी कुंडली में अष्टम भाव के अंदर यदि बुध ग्रह बैठा हुआ है तो वह कौन से शुभ फल आपको प्रदान कर सकता है। देखिए, अष्टम भाव में बुध ग्रह यदि मजबूत होकर बैठे हुए हों तो जातक अच्छा निरीक्षक हो सकता है, अच्छा ऑब्जर्वर हो सकता है, यानी किसी भी बात को समझने में उसे आसानी होगी, किसी भी घटना का निरीक्षण करने में उसे आसानी होगी, अच्छा व्यवहारी होगा ऐसा जातक, लोगों से मिलनसार प्रवृत्ति का होगा, ठीक है। यानी ये आपके अंदर गुण होंगे यदि बुध ग्रह अष्टम भाव के अंदर बैठे हुए हैं। मिलने जुलने के शौकीन आप होंगे, व्यवहारिक व्यक्ति होंगे और अपनी बातों से अपने लिए एक अच्छे ग्रुप का निर्माण कर सकते हैं, यानी अच्छे लोगों की एक टोली बना सकते हैं, ठीक है। किसी भी जान चीज को जानने की जिज्ञासा आपके अंदर रहती है, यानी आप जिज्ञासु प्रवृत्ति के हैं। तो इसका तात्पर्य है कि अपनी इसी प्रवृत्ति के कारण आप किसी भी विषय को आसानी से समझ पाएंगे। तो ये बुध ग्रह अष्टम भाव में बैठकर आपको प्रदान करते हैं ये चीज़ें। इसके अलावा विरासत में मिली संपत्ति आपको प्राप्त हो सकती है। विरासत का तात्पर्य है कि माता पिता के द्वारा कोई संपत्ति या कहीं अन्य रूप में, ठीक है, आपको वो संपत्ति प्राप्त हो, इस बात की एक प्रबल संभावना बन जाती है। आप एक स्वाभिमानी किस्म के व्यक्ति होंगे, अपनी बातों पर, अपनी विचारधारा पर अड़िग रहना आपको पसंद होगा, यानी आप स्वाभिमान, यानी अपने स्वाभिमान को डिगने नहीं देंगे। ये गुण आपके अंदर बुध के यहाँ बैठने से प्राप्त आपको हो जाएगा, शहर से ही प्राप्त हो जाएगा। आपके अंदर परोपकार की भावना रहेगी। ये स्थिति बुध के कारण निर्मित हो सकती है अष्टम भाव में बैठे हुए बुध के कारण, यदि बुध शुभ स्थिति में हों। अब इसका तात्पर्य ये नहीं कि जातक परोपकारी होगा तो कुछ बुरे कार्य नहीं करेगा। देखिए, यहाँ पर देखना होगा कि बुध क्या नीच राशि का तो नहीं है, शत्रु राशि का तो नहीं है, इसके अलावा किसी ये आकारक ग्रह तो नहीं है, राहु या केतु या शनि का प्रभाव तो नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो उनके प्रभाव को भी आपको देखना होगा। लेकिन क्योंकि आज के वीडियो में हम केवल शुभ ग्रहों की चर्चा कर रहे हैं तो इसे ही समझेंगे। शत्रुओं को समझने में आपको आसानी होगी। कोई आपका शत्रु है, कोई आपका हित करने वाला है, कोई आपका अहित करने वाला है, तो इन चीज़ों को बुध के अष्टम भाव में बैठने से आप आसानी से समझ जाएंगे।
आप अच्छे लेखक हो सकते हैं, यानी इन्वेस्टिगेटिव नेचर आपका हो सकता है। किसी भी चीज़ को इन्वेस्टिगेट करने का गुण ईश्वर आपके अंदर यहाँ पर बुध के बैठने के कारण ईश्वरी तरफ से आपको प्राप्त हो जाया करता है। हालांकि यहाँ पर आपको एक सावधानी बरतना होगा कि अष्टम भाव में यदि बुध ग्रह यदि किसी भी रूप में पीड़ित हुए तो वित्तीय रूप से आपको सावधान रहना होगा, यानी फाइनेंशियली लॉसेस होने की संभावना रहती है, तो थोड़ा सा सावधानी बरतें, ठीक है। लेकिन अधिकतर जो मैंने बातें कही यहाँ पर कि सुफल प्रदान होते मिलते हैं, इस प्रकार के प्रभाव आपको मिलता है, केवल आपको उनको जानना मात्र है। आइए अगले ग्रह पर विचार करते हैं। मित्रों, किसी जातक की कुंडली में यदि गुरु ग्रह कुंडली के अष्टम भाव में बैठ जाए, लेकिन स्वग्रही मित्र ग्रही उच्च राशि के होकर कुंडली के कारक ग्रह बनकर, तो अष्टम भाव में बैठे हुए गुरु भी निश्चित रूप से जातक को कई क्षेत्रों में सफलता प्रदान करते हैं, कुछ अच्छे फल देते हैं। इनको आइए समझते हैं। देखिए, अष्टम भाव में यदि गुरु महाराज बैठे हुए हैं तो जातक को अपने द्वारा किए गए परिश्रम का लाभ मिलने की संभावना प्रबल हो जाती है, यदि वह किसी विशेष दिशा में किसी विशेष रणनीति के तहत कार्य करता है। जातक की आंतरिक शक्तियों को मजबूत करने में जातक के लिए ये सुफलकारी बनते हैं। जातक दार्शनिक प्रवृत्ति का होता है। अष्टम भाव में बैठे हुए गुरु जातक को निश्चित रूप से दीर्घायु बनाते हैं, आकस्मिक संकटों से रक्षा करने में सहायक होते हैं। तो ये गुरु महाराज अष्टम भाव में बैठकर जातक को चीजें प्रदान करते हैं। जातक अच्छा शिक्षक हो सकता है, अच्छा सलाहकार हो सकता है, माता पिता यानी अपने घर की तरफ ध्यान देने वाला हो सकता है। यानी गुरु के कारण अष्टम भाव में जब गुरु महाराज बैठते हैं तो अष्टम भाव की गुप्त शक्तियों को जागृत करते हैं। जातक की धर्म कर्म के प्रति रुचि हो सकती है, हालांकि इसके लिए नवमेश और नवमेश की स्थिति को देखना होगा और नवम भाव पर पड़ने वाले ग्रहों का प्रभाव भी आपको देख लेना चाहिए। अब देखिए, अष्टम भाव में जब गुरु बैठते हैं तो कुछ नकारात्मक चीजें भी होती हैं जिनकी चर्चा हम किसी अन्य वीडियो में करेंगे, लेकिन आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं केवल शुभ फलों के विषय में। तो जातक की आंतरिक शक्तियों को जगाने का कार्य गुरु महाराज यहाँ पर करेंगे यदि अष्टम भाव में गुरु ग्रह पीड़ित ना हो रहे हों। मित्रों, आइए अब बात करते हैं सूर्य के विषय में। देखिए, सूर्य कुंडली के अष्टम भाव में यदि आकर बैठ जाएं तो निश्चित रूप से कुछ शुभ फल प्रदान करते हैं। आइए उनकी चर्चा करते हैं। देखिए, अष्टम भाव कुंडली के अष्टम भाव के अंदर आकर बैठेंगे तो जातक थोड़ा उग्र किस्म का हो सकता है, वाणी से थोड़ा सा तीव्र हो सकता है, तो वाणी पर थोड़ा नियंत्रण रखना होगा और अपनी आ, कह सकते हैं कि अपना अभिमान छोड़कर कार्य करना होगा। जातक हालांकि खोजी प्रवृत्ति का होगा, जातक को खोज करना पसंद होगा, ठीक है। हालांकि अष्टम भाव में जब सूर्य बैठेंगे तो जातक को थोड़ा जल्दबाजी बनाएंगे, तो जातक को थोड़ा जल्दबाजी से बचना होगा। यदि बुध यहाँ पर बैठे हुए हैं तो निश्चित रूप से जातक जो है, जातक की जो बुद्धि जो होगी वह खोजी प्रवृत्ति की होगी। अष्टम भाव में बैठे हुए सूर्य आ, को ठीक तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन अष्टम भाव में सूर्य जब बैठते हैं तो जातक यदि अपना गुस्से को शांत रखे, अपने उत्साह को आ, किसी रणनीति के तहत यदि आगे बढ़ाए तो निश्चित रूप से जीवन काल में ये सफलता प्रदान करेंगे। जातक यदि धर्म कर्म से जुड़ जाता है तो जीवन को उन्नत करने में ये सूर्य उपयोगी साबित होंगे। मित्रों, आइए अब बात करते हैं मंगल ग्रह के विषय में। देखिए, मंगल ग्रह कुंडली के अष्टम भाव में यदि शुभ होकर बैठते हैं, किसी शुभ ग्रह के द्वारा दृष्ट या युत होकर बैठते हैं और अंश बल से थोड़ा कमजोर हों, ठीक है, शुभ प्रभाव में हो, तो कुछ शुभ फल भी देखने को मिलेंगे। जातक हर परिस्थिति का सामना करने में सक्षम हो सकेगा। जातक को हालांकि शांत होकर कार्य करना होगा, अन्यथा नुकसान होगा, क्योंकि अष्टम भाव में जब मंगल बैठते हैं तो जातक आवेश में कार्य कर सकता है। तो जातक को अपने क्रोध पर नियंत्रण करना होगा। यदि क्रोध पर नियंत्रण करके जातक जीवन में आगे बढ़ता है तो उसे कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक सकता, क्योंकि मंगल की अष्टम दृष्टि पराक्रम भाव पर जाएगी, तो ऐसा जातक पराक्रमी होगा। और क्योंकि मंगल की चौथी दृष्टि लाभ भाव पर होने के कारण जातक को अपने किए गए परिश्रम का लाभ दे पाने में सक्षम होता है। ध्यान रखें कि सूर्य या मंगल या कोई भी अग्नि तत्व का ग्रह जब कुंडली के अष्टम भाव के अंदर बैठता है तो जातक को अपने क्रोध पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होती है। लेकिन यदि वह ऐसा करने में सक्षम हो जाता है तो निश्चित रूप से मंगल अपनी दशा अंतर्दशा के दौरान यदि वह कुंडली के अंदर कारक ग्रह बन रहा है और पीड़ित ना हो तो निश्चित रूप से सफलता प्रदायक ग्रह बनता है। मित्रों, आइए अब बात करते हैं शुक्र के विषय में। देखिए, शुक्र ग्रह यदि स्वग्रही, मित्र ग्रही, उच्च राशि के होकर कारक ग्रह बनकर बैठे हुए हों और पीड़ित नहीं हो रहे हों तो शुक्र अष्टम भाव में निश्चित रूप से कुछ अच्छे फल प्रदान करते हैं। देखिए, शुक्र जब अष्टम भाव में शुभ होकर बैठते हैं तो जातक घूमने फिरने का शौकीन होता है, या फिर घूमने फिरने के कार्यों के कारण या अपनी क्रिएटिविटी के कारण या अपनी स्वयं की योग्यता के कारण जातक जीवन में सफलता प्राप्त करता है। यानी जातक जो भी उसके अंदर आंतरिक क्षमताएं हैं यदि उसका सदुपयोग करता है तो शुक्र अष्टम भाव में बैठकर जातक को सफलता प्रदान करते हैं। स्वयं की योग्यता के कारण, यानी स्वयं की काबिलियत के कारण, यानी स्वयं की स्किल्स के माध्यम से जातक जीवन में सफलता प्राप्त कर पाता है। अष्टम भाव में जब शुक्र बैठते हैं तो आपको ये देखना होगा कि ये पाप प्रभाव में नहीं होना चाहिए। मित्रों, आपको ये जानना है कि शुक्र अष्टम भाव में बैठा है तो आप कर क्या सकते हैं। देखिए, आप कर ये सकते हैं कि अपनी स्वयं की अपनी स्वयं की योग्यता का निर्माण करें और स्वयं की योग्यता से स्व रोजगार को स्थापित करें। ठीक है, किसी भी रूप में वह हो सकता है। ठीक है, अब मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि जातक को नौकरी नहीं करना चाहिए। देखिए, परिस्थितियों के अनुसार आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन अंत में जाकर आपको यानी कुछ समय के पश्चात आपको स्वयं का रोजगार स्थापित कर लेना चाहिए या कर सकते हैं। इस विषय में शुक्र आपके मददगार हो सकते हैं। हालांकि यहाँ पर आपकी कुंडली विश्लेषण अति आवश्यक है, क्योंकि आपको अन्य ग्रहों की स्थितियों पर भी विचार करना होगा, क्योंकि आज के वीडियो में केवल हम ग्रहों के अष्टम भाव में बैठे हुए शुभ फलों की चर्चा कर रहे हैं। तो शुक्र जातक को स्वयं की योग्यता में बढ़ोतरी करके जातक अपने स्वयं का रोजगार को स्थापित करे, इस प्रकार की क्षमताएं उसके अंदर प्रदान करता है। इसके अलावा जातक अपने जीवन साथी की मदद के, उनकी सलाह के माध्यम से भी जीवन में तरक्की कर पाता है। मित्रों, आइए अब बात करते हैं चंद्रमा के विषय में। देखिए, कुंडली के अष्टम भाव में यदि चंद्रमा बैठ जाता है तो सामान्य दृष्टि से इसे ठीक नहीं कहा जा सकता, क्योंकि जल इत्यादि वस्तुओं से जातक को भय बना रहता है। लेकिन आज के वीडियो में हम बात करें शुभ फलों के विषय में, तो आइए उन्हें समझते हैं। चंद्रमा स्वग्रही, मित्रग्रही, उच्च राशि के होकर या किसी शुभ ग्रह के साथ युति बनाकर बैठ जाए जिनसे चंद्रमा की मित्रता हो, तो जातक स्वतंत्र सोच का धनी होता है, ये सबसे बड़ी बात है। यानी जातक स्वतंत्र विचारक होता है, अपनी बात को रखने वाला और अपनी बात पर कायम रहने वाला होता है। यानी व्यक्तिगत सोच जातक की काफ़ी प्रबल होगी यहाँ पर। और इसके अलावा उनके माध्यम से जातक जो है व्यापारिक लाभ भी प्राप्त करता है जीवन काल के दौरान, और विरासत में मिला हुआ धन भी उसे प्राप्त हो सकता है। विरासत का तात्पर्य किसी भी रूप में विरासत के रूप में उसे मिल जाए, ठीक है। जातक अपने, जातक का अंतर्ज्ञान प्रबल होता है। यहाँ पर सोचने वाली बात है कि अपने अंतर विवेक को जागृत करके, अपने अंतर्ज्ञान के माध्यम से, स्वतंत्र सोच के माध्यम से अच्छा ज्योतिषी भी हो सकता है जातक, वैज्ञानिक प्रवृत्ति जातक के अंदर हो सकती है, गुप्त चीज़ों को जानने की क्षमताएं ईश्वर उसके अंदर प्रदान करते हैं, तो अपनी इन शक्तियों को पहचानें और इनके दम पर अपने जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा जातक को ये गुप्त धन प्रदायक भी चंद्रमा माना जाता है, या आप इसे दूसरे शब्दों में यूं समझ सकते हैं कि किसी भी ऐसे सोर्स से जातक को धन प्राप्त हो जिनका वह सामाजिक रूप से जिनको उजागर ना करे, ठीक है। तो इस प्रकार की प्रवृत्ति भी जो है कहीं ना कहीं जातक को चंद्रमा के माध्यम से प्राप्त होती है। हालांकि चंद्रमा अष्टम भाव में जब बैठता है तो कुछ मामलों में नकारात्मक प्रभाव भी देखने को मिलते हैं, जिनकी चर्चा हम किसी अन्य वीडियो में करेंगे। देखिए, शनि ग्रह जब कुंडली के अष्टम भाव के अंदर बैठ जाते हैं, स्वगृही मित्रगृही उच्च राशि के होकर यदि बैठे हुए हैं, ठीक है, या फिर नॉर्मल रूप से भी यदि ये बैठे हुए हैं, तो कुछ शुभ फल तो अवश्य ही प्रदान करते हैं। आइए समझते हैं। देखिए, अष्टम भाव में शनि ग्रह यदि बैठे हुए हैं तो आयु का कारक ग्रह इन्हें माना गया है, जिसके कारण जातक की आयु निश्चित रूप से लंबी होती है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि मान लीजिए नीच राशि के अंदर बैठ गए तब क्या लंबी होगी या नहीं होगी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा प्रश्न मार्क, क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर। देखिए, अष्टम भाव कोई भी कारक ग्रह जिसमें वह कारक होता है वहां बैठता है तो निश्चित रूप से सुफल प्रदान करता है। तो किसी भी राशि में शनि ग्रह अष्टम भाव के अंदर बैठते हैं तो निश्चित रूप से आयु की वृद्धि तो करते हैं, लेकिन यदि यहाँ पर ये पीड़ित हो रहे हो तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य समस्याएं रह सकती हैं। लेकिन यदि ये पीड़ित नहीं हो रहा है तो निश्चित रूप से आयु लंबी करते हैं। और जीवन में इसके अलावा जीवन में जातक को अवसर मिलते रहेंगे, जीवन में तरक्की के अवसर मिलते रहेंगे, तो उन अवसरों का लाभ लेने में आपको तत्पर रहना चाहिए। लेकिन कई बार होता क्या है कि अवसर तो मिलते हैं लेकिन जातक उनका लाभ नहीं ले पाता, अक्सर अपनी बड़ी सोच के कारण या फिर अक्सर अपने झूठे स्वाभिमान के कारण। तो ध्यान रखिएगा कि अगर आपको अवसर मिल रहे हैं तो उनका लाभ लीजिएगा। जातक को धैर्यवान होकर कार्य करना चाहिए। अज्ञात स्थानों पर भी, अज्ञात जगह पर भी थोड़ा सा सावधान रहना होगा। जीवन में अनुशासन बनाए रखें। जिस काम को को आपने तय किया है उसको रणनीति के तहत आगे बढ़ाना होगा। ध्यान रखें कि अष्टम भाव में जब शनि महाराज बैठते हैं तो जातक को आशावादी रहना चाहिए और धैर्य कभी नहीं खोना चाहिए। मित्रों, आइए अब बात करते हैं राहु के अष्टम भाव के विषय में। देखिए, अष्टम भाव में राहु का बैठना सामान्य दृष्टि से ठीक नहीं कहा जा सकता, लेकिन क्योंकि अष्टम भाव में राहु ग्रह यदि स्वग्रही मित्र ग्रही उच्च राशि के होकर बैठ जाएं या किसी भी राशि में बैठ जाएं तो कुछ शुभ फल अवश्य प्रदान करते हैं। कौन से हैं, आइए चर्चा करते हैं। देखिए, जातक को एक स्वतंत्र विचार ये देंगे। जातक अपने विचारों का स्वयं धनी होगा, विदेश में या दूरस्थ स्थानों में कार्य करने का अवसर जातक को मिल सकता है, ठीक है। इसके अलावा जातक के विचार प्रभावी होंगे, लोग आपकी बातों का समर्थन करेंगे, आप अपने खुशहाल जीवन का आनंद ले सकते हैं, यानी अपनी सोच के आधार पर, अपनी सही सोच के आधार पर आप अपने जीवन का निर्माण कर सकते हैं, खुशहाल जीवन जी सकते हैं। रहस्यात्मक चीज़ों में आपकी रुचियां हो सकती हैं, तो उन चीज़ों में यानी जो कि शुभ फल प्रदायक हैं, उन चीज़ों में आप जीवन में सफलता प्रदान कर सकते हैं, सफलता प्रदान कर सकते हैं। व्यर्थ के खर्चों से हालांकि यहाँ पर आपको बचना होगा, व्यर्थ के वाद विवाद से यदि आप बचे और अपनी विचार शक्ति का आपने सदुपयोग किया तो निश्चित रूप से कार्य करने का अवसर दूर वाली जगहों में या गृह स्थान से ही दूर वाली जगहों से जुड़कर आप किसी न किसी रूप में जीवन में सफलता प्रदान कर सकते हैं, ठीक है। और राहु की सबसे बड़ी खासियत यही होती है कि आपके दिमाग में विचार शक्ति उत्पन्न करेगा ये, लेकिन कई बार अपनी बात को आप दूसरों पर थोपने वाले भी हो सकते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सावधानी आपको बरतना होगा। अष्टम भाव में बैठे हुए राहु को सामान्यतः ठीक नहीं कहा जा सकता मित्रों, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये शुभ स्थान नहीं कहे गए हैं। अष्टम भाव में और बारहवें भाव के अंदर राहु को सामान्यतः ठीक नहीं कहा जा सकता, लेकिन हम बात कर रहे हैं सुफलों के विषय में, तो सुफल इसका यही है कि आपको विचार शक्ति देगा, ये सोचने समझने का अवसर देगा ताकि आप आगे की परिस्थितियों को भांप सकें। मित्रों आइए अब बात करते हैं केतु के विषय में। देखिए, केतु ग्रह वैसे तो कुंडली के दूसरे भाव में और आठवें भाव में कारक ग्रह माने जाते हैं। अष्टम भाव में केतु यदि शुभ परिस्थिति में हो तो कुछ शुभ फल प्रदान अवश्य करते हैं, आपको दूसरे लोगों को आसानी से समझने में मदद करते हैं, किसी की बातों में आप आसानी से नहीं आएंगे, अच्छे चरित्र के निर्माण में भी ये सहायक होंगे, एकांत को बढ़ाते हैं, क्योंकि जब अष्टम में केतु बैठेंगे तो अपनी पांचवी दृष्टि से बारहवें घर को देखेंगे और इस, इसके कारण निश्चित रूप से जातक एकांत प्रिय हो सकता है, इस बात की प्रबल संभावना बनती है। और एकांत के इसी गुण के कारण आप किसी भी परिस्थिति को समझ पाएंगे, किसी भी स्थिति को समझने में आपके लिए मददगार होंगे और जब आप गहनता के साथ विचार करेंगे तो किसी भी खराब से खराब परिस्थिति से निकलने की क्षमता आपको केतु महाराज यहाँ पर देते हैं। मित्रों आज के इस वीडियो में हम सं, आज मित्रों आज के इस वीडियो में संक्षिप्त रूप में हमने ग्रहों के अष्टम भाव में शुभ फल को समझने का प्रयास किया। आगे के वीडियोस में भी हम इस प्रकार की चर्चा को जारी रखेंगे। यदि कार्यक्रम पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।